नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है dose of notes में। सेकेंड एआरसी का पहला संस्करण आप लोग देख चुके हैं, जिसमें लोकल गवर्नेंस की बात की थी हमने। आज के संस्करण में कैपेसिटी डेवलपमेंट, कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन के ऊपर कुछ बातें करेंगे and we shall prepare some notes out of it and some X factors that you should have with you. आप सभी का स्वागत है इस session में और this is Chandramouli in front of you. आइए देखते हैं कि क्या खास है आज के session में। उम्मीद है आप लोगों तक आवाज पहुंच रही होगी। I hope it is audible and it is visible to all of you. एक बार हाँ कर दीजिए अगर है तो। यहाँ पे सारे एजुकेटर्स कोशिश करते हैं आपको बेस्ट देने का, ताकि आप उस बेस्ट से बेस्ट कंटेंट निकालें और एग्जाम को जल्दी से क्रैक कर लें। गुड इवनिंग, जय हिंद, सभी का स्वागत है। CSE अश्योर का मतलब है कि अगर आप दो साल या उसके ऊपर का Subscription लेते हैं तो आपको वन ईयर का एक्सटेंशन मिलेगा। देखिए, अब बात वाकई में हो रही है स्टैंडर्ड और सीरियसनेस की, तो जिन लोग को भी लगता है कि अब जुड़ जाना चाहिए, I think you should go ahead with this. I will be there for you, with you. CMC is my code. और आइए तैयारी का एक नया मोड आपको हम दिखाते हैं। टेस्ट सीरीज भी हमने लॉन्च कर रखी है, मेंस टेस्ट सीरीज भी है, ऑप्शनल भी है, प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज भी है हमारे पास। ये सब आप कोई भी ले सकते हैं इसमें से। CMC is my code that you can use to take. Unacademy, I think one of the places where we have got standard people, standard content, standard deliveries, plus flexibility है काफी कुछ आपके पास। ऐप पे बहुत बढ़िया लर्निंग हो रही है, कंटेंट बहुत स्ट्रांग है, आपके लिए बहुत फायदा होने वाला है, बस जरूरत है तो इसको समझने की। गुड इवनिंग, जय हिंद, जय हिंद, गुड इवनिंग। उम्मीद है आप लोगों तक आवाज जा रही होगी। जीरो परसेंट ईएमआई पे आप चालू कर सकते हैं, पूरा पैसा एक बार में नहीं देना है, आप आराम से अपना ईएमआई बना लीजिए, जिसमें कि इंटरेस्ट चार्ज भी नहीं लगेगा और कोई भी प्रोसेसिंग फी नहीं लगेगी। आप इसका भी लाभ ले सकते हैं। प्राइस हाइक होने वाला है अगस्त नाइनटीन, तो जिन लोगों का भी मन है कि लेना है, मुझे पार्टिसिपेट करना है, Subscription लेना है, और Subscription लेने का मतलब बस ये नहीं कि आप पैसा देके भूल जाएं, आपके पास इतना बड़ा एक रिपोजिटरी है, आपके पास एक साथ रहेगा हम लोग का, ताकि आप इस एग्जाम को बहुत अच्छे से देख पाएंगे। CMC is my code that you have to use. And batch हमारा अगस्त अठारह से चालू हो रहा है, तो जिनको भी लेना है अभी मौका है, आप देख सकते हैं प्राइस हाइक हो जाएगा इसके बाद। एंड uh, एक सुपर कॉम्बैट हमारा हो रहा है इक्कीस तारीख को। कॉम्बैट तो आप सभी लोग देते रहिए, कॉम्बैट देने से क्या होगा, आपका एक आदत बना रहेगा to be very competitive in this examination. सिर्फ पढ़ना इंपॉर्टेंट नहीं होता है, पढ़ने के साथ साथ कुछ क्वेश्चंस देना और देते रहना भी इंपॉर्टेंट है। ग्यारह बजे इक्कीस तारीख को आप मिलेंगे, बहुत सारे प्राइजेस आप जीत सकते हैं। आपको मिल सकता है लाइक स्कॉलरशिप अमाउंट आपको मिलते हैं जिसको आप यूज कर सकते हैं Subscription में। आपको इन डेप्थ एनालिसिस मिलता है वीडियोस का, और आपको कुछ ऐसे क्वेश्चंस मिलते हैं जिसको देख के आप खुश होंगे कि वाह, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है। जरूर पार्ट करिएगा इसमें, और नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, अभी इसमें एनरोल कर लीजिए। CMC is my code. This is my Telegram channel, आप लोग जुड़ चुके होंगे, जो लोग नहीं जुड़े हैं अभी जुड़ जाएं, और इस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा टेलीग्राम पे, ताकि आप अपडेटेड रहें कि कब क्या हो रहा है।
वैसे तो एक मुहिम चालू हो चुकी है मेंस आंसर राइटिंग की, आप सबके जिन्होंने भी हमको अप्रोच किया होगा, I have made your folders, उस फोल्डर में आप लोग को आंसर सबमिट करना है और हम कोशिश करेंगे आपका आंसर देखने की जितना संभव होगा हमसे। I am also trying to begin about your 50 question challenge soon, तो उसके लिए भी तैयार रखिएगा। क्वेश्चन प्रीलिम्स और मेंस के दोनों के बेसिस पे हम आपका रिपोर्ट कार्ड तैयार करेंगे और फिर बात करेंगे हम लोग की कैसी तैयारी आपकी चल रही है। आइए, स्वागत है आज के session में। और चालू करने से पहले एक बहुत अच्छी बात कर ले, परोपकारार्थम इदम शरीरम। इस पूरे शरीर का बस एक ही सत्य है और वो है दूसरों की मदद करना। जिस दिन आप ये समझ लेंगे उस दिन आपने अपना कर्म समझ लिया। दूसरों की मदद करना can be in समाज, can be in your family, can be the near and dear ones, can be anyone who needs your help. मदद करना सीखिए, क्योंकि इसीलिए शायद आपको ऐसा बनाया गया होगा। और आप जिस दिन मदद करने लगेंगे आपको बहुत अच्छा एक फीलिंग आएगी हैप्पीनेस की। आइए शुरुआत करते हैं आज का session. जय हिंद, आप सभी का फिर से स्वागत है। आज के session में बात करेंगे सेकेंड एआरसी की कुछ ब्रॉड तथ्यों की। जानबूझ के हमने इसको अपने सामने लिख लिया है क्योंकि टेक्निकल वर्ड्स बहुत थे। हालांकि हम बिना टेक्निकल वर्ड्स के भी कर सकते थे, पर हम चाहते थे कि आप इन चीजों को एक बार देख लें। प्रश्न आता है सेकेंड एआरसी बेस तो नहीं आता, पर सेकेंड एआरसी को यूज कर सकते हैं। दो चीजें यहां पे बड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। पहला है कि क्या हमें, क्या हमें प्रश्नों की गंभीरता पता है। For example, conflict resolution is one of the ambits where second ARC has said lot of things. Conflict resolution, सिर्फ कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन ही नहीं, इसने साथ-साथ कैपेसिटी डेवलपमेंट के ऊपर भी बात की है, जो हम लोग धीरे-धीरे और देखेंगे। So we have conflict resolution and capacity development as two tools that the second ARC is reporting upon, और इसको यूज करेंगे हम लगभग कुछ कॉन्फ्लिक्ट्स में जो आज हम बात करने वाले हैं। आपके सामने, आपके सामने पहले मौजूद है द कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन, जिसमें एक चीज तो तय है और ढूंढना पड़ेगा मन में कि आखिर कौन से कॉन्फ्लिक्ट्स अभी भी दिखते हैं। प्रश्न बनेगा जो Mains में सोचिएगा, what are the pressing challenges of the contemporary times. अगर इतना ओपन एंडेड क्वेश्चन है तो आपके पास बहुत सारा पॉइंट है लिखने को, पर सेकंड एआरसी को जब हमने देखा तो हमने देखा इन्होंने कितने अच्छे से कैटेगराइज कर रखा है। फॉर एग्जाम्पल, वो कहते हैं लैंड रिलेटेड कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, वो कहते हैं वाटर कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, वो कहते हैं एक्सट्रीमिस्ट कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, वो कहते हैं रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, वो कहते हैं रीजनल डिस्पैरिटी है, वो कहते हैं कि कुछ ज्योग्राफिकल एरिया में कॉन्फ्लिक्ट्स हैं। इसको अगर हम अपने शायद अपने हिसाब से जो हम आज तक बनाते गए, अगर उस हिसाब से हम आपको दिखाना चाहें तो please understand we have got certain conflicts which are a pressing challenge to the society today. Simple प्रश्न आ सकता है, what are the challenges faced by the country today, major challenges, pressing challenges. तो सबसे पहली अगर चीज आपके दिमाग में आती है वो होनी चाहिए द लैंड कॉन्फ्लिक्ट।
इसके ऊपर और इसके बाद में बहुत सारी चीजें हो सकती हैं, पर लैंड, लैंड रिलेटेड कॉन्फ्लिक्ट सबसे बड़ा एक मुद्दा निकल के आ सकता है। दूसरा है आपका water conflicts, the water conflicts. इसमें बहुत चीजें आप लिख सकते हैं, राइट्स के ऊपर भी हो सकता है कि कितना वाटर यूज करना है कितना नहीं करना है, एक मॉडल लॉ भी इसके ऊपर आया हुआ है, तो काफी चीजें ऑलरेडी कर दी गई हैं। तीसरा अगर आप बात करते हैं तो सिंपल सी बात है, एक्सट्रीमिस्ट कॉन्फ्लिक्ट है जो आज भी हम देखते हैं बहुत एरिया में एक्सट्रीमिस्ट कॉन्फ्लिक्ट चल ही रहा है, the extremist conflict, the extremist conflict. फिर आप कह सकते हैं regional disparity conflict, regional disparity conflict, और लगभग इसी से अगर आप निकाल लेंगे तो रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट भी आपको दिख जाएगा, the religious conflict that is perhaps still existing. ये सेकेंड एआरसी है, हम नहीं बोल रहे, सेकेंड एआरसी बोल रही है। बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट्स लैंड रिलेटेड भी डाल सकते हैं, द बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट, ठीक है। तो लगभग आप देखेंगे कि ये प्रेसिंग चैलेंजेस है जो आज भी दिख रही है सामने। इसमें अगर आप एक बात करें तो सबसे बड़ा एक कॉन्फ्लिक्ट ये भी है, जो हमारा सोशल स्ट्रक्चर है या सोशल हायरार्की है, उसमें भी एक बहुत बड़ी कॉन्फ्लिक्ट चल रही है। The social structure conflict, the social structure conflict भी आज बहुत ही ज्यादा पेचीदा हो चुका है, जिसमें कि पैट्रियार्कल समाज, हंगर, ये सब आप लिख सकते हैं, वो एक तरह से कॉन्फ्लिक्ट है जो बना हुआ है। और फिर इसके बाद रीजनल कॉन्फ्लिक्ट भी आप देख सकते हैं। अगर आप नॉर्थ ईस्ट की बात करें, अगर आप रीजनलिज्म की बात करें, तो एक कॉन्फ्लिक्ट हमें समझ में आता है और लगभग आप उसको भी देख सकते हैं। सो आई फील कि ये वाला पूरा पार्ट जो है वो कॉन्फ्लिक्ट्स को ब्रॉडली बता सकता है, what are the conflicts which are pressing challenges today to this country. आइए देखते हैं कि सेकेंड एआरसी ने इसको क्या बोला, इसके ऊपर क्या मंथन किया है, आइए देखते हैं। लगभग ये सारे कॉन्फ्लिक्ट्स आपके सामने मौजूद हैं। सबसे पहला आता है what shall the state do. State की बात में आता है, देखिएगा ये सेकेंड एआरसी बोलता है, सबसे पहला जो वर्ड उसने यूज किया, देखिएगा, I will give you keywords for this, पर अभी पढ़िए। The state should pay adequate attention to the genesis of conflicts, attention to the genesis of the conflicts and find solutions to the problems before they become significant. तो आपको मिला है सेकेंड एआरसी का एक थोड़ा बहुत यूज करने के लिए एक point, and that is what shall be done, what shall be done. इसके ऊपर आप एक चीज लिख सकते हैं कि पहला प्रोसेस है जो करने का वो है Identification, identification at an early stage. Identification at an early stage is one of the processes that the government must do to find out what is the root cause of the problem, what is making this problem maybe having its genesis, and what can be its solution. हमारे पास सबसे बड़ा इशू यही है कि हम अर्ली स्टेज में चीजों को नहीं ढूंढ पाते हैं। एआरसी का एक रिपोर्ट फाइनेंशियल मैनेजमेंट के ऊपर भी है जो हम लोग आगे करेंगे। आप आज इस बात को समझिएगा कि जो बैंक क्राइसिस हुआ है, जो लोग पैसा लेके भागे हैं, उसका क्या हुआ है बताइए। आपने अर्ली स्टेज में चीजों को देखा नहीं, समझा नहीं, परखा नहीं, क्या हुआ उसका? Did you get this point? So if you are not able to catch up the things beforehand or at some stage which is at which it is required to be done, there are problems to come up. Early stage पे हम नहीं देख पाते। अब क्यों नहीं देख पाते, ये अगला प्रश्न है। देखिएगा, लगभग सारे आपके प्रॉब्लम यहां से निकल जाएंगे। सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो आपके पास है वो है, अगर आपको हम आज लिख दें और आप शायद बेहतर तरीके से समझ भी जाएंगे, इतना रिसोर्स क्रंच है आपके पास कि आप कहां से कर पाएंगे। Resource crunch is one of the areas, is one of the areas, one of the perhaps I would say reason that the things are not able to identify at an early stage. ऐसा थोड़ी ना कुछ अचानक से ही हो जाता है, समय लगता है। और जब तक वो पनप रहा था हमने ध्यान नहीं दिया, जब हमने ध्यान नहीं दिया तो चीज होगी होगी। तो लगभग हमारे पास रिसोर्स क्रंच था, हमने ध्यान दिया ही नहीं। दूसरा, हमारे पास अवेयरनेस का हमेशा कमी रहता है। और तीसरा, नेपोटिज्म। ये तीन ऐसी चीज है जो लगभग आपका आइडेंटिफिकेशन अर्ली स्टेज पे करने से रोक देती है। दूसरा पॉइंट जो बोलता है सेकेंड एआरसी वो ये है कि क्या करना चाहिए मैं बोलता है, the second point is administrative interference. Administrative interference required है, या इस वर्ड को थोड़ा सा बदल के अगर हम लिख दें intervention, intervention is required. Administrative intervention is required at an early stage. If the things are found out, administrative intervention is to be found or is to be done, is to be applied. ठीक है, ठीक है, done. Third is we have to develop some mechanisms for early warning. We have to, ये आप कहीं भी लिख सकते हैं, any conflict, whether border, whether caste, whether land, anything. Early warning analysis system must be in place. तो अर्ली वार्निंग सिस्टम बस डिजास्टर के लिए नहीं होता, नेचुरल सोशल डिजास्टर के लिए भी अर्ली वार्निंग एनालिसिस सिस्टम का इजाद होना चाहिए। And I must tell you, there is, uh, I must show you here what it is written. There are early stages in the development of a problem when through mechanisms such as early warning, timely analysis and appropriate response, problems can be prevented from escalating into conflicts. चौथा पॉइंट देखिएगा, there is need to recognize that such conflicts are the touchstones for deep-seated grievances over the unequal sharing of benefits from the process of growth and development. साफ साफ सेकेंड एआरसी बोल रहा है, साफ साफ सेकेंड, सेकेंड एआरसी ये बोल रहा है दैट परहैप्स ये कॉन्फ्लिक्ट्स जो है are the touchstones for deep seated grievances over what unequal sharing of the benefits from the processes of the growth. तो सेकेंड एआरसी एक बात बोलता है कि आपके साथ जो सबसे बड़ी दिक्कत हुई है वो ये है कि there is perhaps unequal sharing of benefits, sharing of benefits of development, of development and your perhaps growth, which has caused this conflict to come into existence. अगर सब लोग इक्वली डेवलप हो रहे होते, ग्रो हो रहे होते, तो इन कॉन्फ्लिक्ट्स को कंट्रोल किया जा सकता था, पर सबका ध्यान चला गया अनइक्वल शेयरिंग ऑफ बेनिफिट्स पे। ठीक है everyone, done, is it fine? तो इसके लिए सोल्यूशन आया है, सब लोग गौर से देख लीजिएगा। The solution is what they are saying as a solution. इसके आगे क्या बोल रहे हैं वो लोग देखिएगा। Next point is, next point, they say that the surest way to restore confidence through a process of multi-stakeholder dialogue. मतलब आपको यहां पे चाहिए कि मल्टी स्टेक होल्डर डायलॉग को आप चालू कर दें। Multi stakeholder dialogue is what is required for the efficient resolution of any conflict. Multi stakeholder dialogue. Second point, they also say that there is a requirement of an inclusive framework. An inclusive framework. अभी इन सबको हम लोग और छोटा करेंगे, अभी एक बार बस देख लीजिए। The inclusive framework, I must take you to this. Please see, there is need for inclusive frameworks, both institutional and administrative, within which people with divergent interests and aspirations can discuss and agree to cooperate and coordinate their actions. तो हमें एक लगभग platform चाहिए, एक ऐसा फ्रेमवर्क चाहिए जो कि इंटीग्रेटिव हो, इंक्लूसिव हो। There is also need to recognize that political, social and economic rivals are an unavoidable part. Rivalry is an unavoidable part of the development process. Who gets what, when and how. Political, social and economic rivalry is an unavoidable part of the development process. तो सेकेंड एआरसी ये भी बोलता है कि प्लीज बी प्रिपेयर्ड, When you are developing, there are chances that there are going to be some disparities coming up. You must ensure that there must be minimum disparity. जितना इंश्योर आप कर सकते हैं, पर they say it's an unavoidable part of the development process. Whether these rivalries deepen into conflicts that prove intractable over time depends on the capacity of the institution. मतलब ये स्वाभाविक है कि परेशानियां आएंगी, ये स्वाभाविक है कि डेवलपमेंट प्रोसेस जब हो रहा होगा तो हर कोई खुश नहीं होगा, पर टाइमली आइडेंटिफिकेशन अगर कर लिया गया है और उसको सॉल्व कर दिया गया तो ये गवर्नमेंट की एफिकेसी है, ये गवर्नमेंट और इंस्टीट्यूशन का बहुत स्ट्रेंथ दिखाता है। अगर नहीं किया जा रहा है तो ये उसकी वीकनेस दिखाती है, जिसको हटाने की बात करता है second ARC, that you must have this taken into consideration, the timely, the timely solution और the time bound, time bound solution to the conflicts, the time bound solution to the conflicts. ये एक बहुत ओवरऑल चीज है जिसको आप आराम से लिख के बना सकते हैं, एंड वेरी ओवरऑल थिंग। तो ये लगभग कॉमन फ्रेमवर्क है जिसको आप यूज कर सकते हैं। Now let's see what all I am getting from this. Let's see. पहला है, अगर आप बात करेंगे कोई भी कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन के लिए, what am I speaking of is I and I. I is identification, identification, and the next I is intervention, intervention. Perhaps this identification allows me to have an early warning and analysis and analysis for my intervention. And this intervention of mine can allow me to perhaps allow the development process to go on, and I can see for equal sharing of the benefits then only. The equal sharing of benefits then only can happen, because I have identified, then only equal sharing of benefits can happen. तो लगभग ऐसा करके आप कुछ दिखा सकते हैं। Any conflict resolution, may be land है आपका, हो सकता है रीजनल डिस्पैरिटी है, हो सकता है आपका लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म है, हो सकता है आपका एक सेकेंड एआरसी में पूरा शेड्यूल कास्ट और ट्राइब के ऊपर भी, जब कई बार जैसे अभी कुछ हाल ही में एक न्यूज भी आई थी, काफी सैडनिंग न्यूज थी, तो ऐसी भी चीजें हो रही हैं। उस केस में आपको ये अपना अगलाउ अलाउ करना पड़ेगा इस फ्रेमवर्क को। I think this you can have as an X factor with you and you can use it. Second ARC has given this. Clear है? Can we do this?
याद हो सकता है? अब तो याद हो जाएगा, इतना बड़ा बड़ा टर्म नहीं पढ़ना है। अब आप इसको बस डिफाइन कर सकते हैं अपने आप से, हर चीज को अब आप अपने आप से लिख सकते हैं, ठीक है, कैन बी डन। चलिए तो एक टॉपिक लेते हैं और उस टॉपिक का नाम आप लोग भली भांति जाते हैं, left wing extremism, the Naxalism thing that developed, left wing extremism. तो प्रश्न तो आप लोग लिख सकते हैं। अभी सेकंड एआरसी को बस देखें तो क्या-क्या सेकंड एआरसी ने बोला है, आइए उस पर थोड़ा चर्चा कर लेते हैं। सेकंड एआरसी ने बोला कि आखिर क्या फैक्टर्स हैं कि आपका नक्सलिज्म स्प्रेड किया, what are the causes for the spread of left wing extremism. ये पहला आपका एक क्वेश्चन है जो आ सकता है। इसमें कैसे अप्रोच करेंगे आइए देखते हैं। If this is fine with all of you, please let me know what are the causes of spread of left wing extremism. क्या हो सकता है देखते हैं कौन बताएगा। और लगभग सेकेंड एआरसी के आसपास आप लोग रहने वाले हैं। I also know this. For example, the first one that I am telling you and the major one was, and the major one was the land related factors. The land related factors, the alienation of the people from the land, ये सबसे बड़ा बात था। Encroachment that was supposed to be occupation by the government or occupying the people, maybe the land of the people was one of this. तो आप लिख सकते हैं इसमें that there was perhaps land related factors में number one, evasion of, evasion of ceiling laws, evasion of ceiling laws, occupation of the land, occupation of the land by government और maybe by private properties, जो भी आप लिखना चाहें। और बताइए, और बताइए, non regularization of traditional tribal land rights, non regularization of non, लिख लीजिएगा बड़ा इंपॉर्टेंट इस पॉइंट है, non regularization of tribal land rights, very important, very very important I must say. Removal of forest, हाँ तो मतलब लगभग फॉरेस्ट प्रोड्यूस राइट छीन लेना, आपको land alienation, land alienation, land alienation, these are some of the major factors that has allowed for the spread of extremism.
The transfer of tribal to the non tribal, transfer of the tribal land to the non tribal और to the non tribal people, again one of the factors. तो ये सब हमें दिखाता है कि ये सब हो रहा था पर आइडेंटिफाई नहीं हो पाया। अगर ये आइडेंटिफाई हो जाता, अगर ये आइडेंटिफाई हो जाता तो शायद हमें फायदा मिल सकता था। सेकेंड एआरसी मींस, अच्छा देखिएगा, मतलब हम लोग ये जो सेशंस कर रहे हैं ये थोड़ा मेंस में काम आने वाला है, तो आप थोड़ा सा एक बार जिन लोग को अभी कंटेंट बनाना है थोड़ा बहुत, तो पहले उस पर भी वर्क कर ले। सेकेंड एआरसी का तड़का और छौंक तभी लगेगा जब आपको पहले चीजें मुद्दा पता हो, ठीक है। I am giving you some hand written notes for you so that you can have it always, और फिर सेकेंड एआरसी पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगा। एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स कमीशन है जो कि चीजों के ऊपर अपना रिकमेंडेशन देता है, दिया हुआ है। सेकेंड एआरसी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत चीजों पर रिपोर्ट दिया है जिसके रिकमेंडेशन काफी लग-, लागू भी है और काफी हम लोग पढ़ते भी हैं, ठीक है। This is just one angle, one point. और दूसरा देखिए, अब यहां से आप ये भी निकाल सकते हैं, you can also talk about displacement of people, displacement of people because of developmental factors, because of developmental issues. हमने लोगों को वहां से हटाया। It was perhaps the displacement and the forced evictions that have happened, displacement and the forced evictions that have happened. और देखिए, no proper rehabilitation, no proper rehabilitation, no proper rehabilitation, no proper compensation paid. ये सब क्या दिखाएगा कि परेशानी तो होगी होगी फिर less compensation, yes very correct, less compensation paid, less compensation paid, और बढ़िया, ठीक है। और बताइए, और हम बताते हैं आपको, आइए। Lack of, lack of social security, lack of social security, जिसमें कि आप फूड सिक्योरिटी का बात कर सकते हैं। Lack of social security, no food as such, no education as such, the facilities are not reaching them, there is a deficit, there is a vacuum of infrastructure, there is a vacuum of infrastructure in some areas. समझ रहे हैं आप? और देखिए, lack of avenues to potentially grow, Biased human capital development, biased human capital development mechanism, ये सब रहा है मुद्दा, तभी आपका लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म फैला इतनी तेजी से, ये तभी फैला है। वेरी करेक्ट। और देखिए बिल्कुल सही बात लिखी है, इसी को कहते हैं social exclusion, a feeling of social exclusion, a feeling of social exclusion. Let me write down feeling of social exclusion, feeling of social exclusion. Dignity is hampered, social exclusion is happening, dignity is hampered, dignity is hampered. Bonded labor, bonded labor, ये सब रहा है, ये सब रहा है। Not only this, we are not stopping even now. There are some failures, I would say, or ill implementation of the government schemes, ill governance. There has been ill governance. I must give you a keyword now. बहुत गुड गवर्नेंस हमने देखा है। ये जो फैला है left extremism is also attributed to ill governance. Ill governance के तहत आपको पता होना चाहिए करप्शन भी है। एसेंशियल पब्लिक सर्विसेज का तो दायरा था कि उनको मिलना चाहिए, वहां पे इल गवर्नेंस के कारण उन तक सर्विसेज पहुंच ही नहीं पा रही थी। Ill governance, misuse of the power, misuse of the power, misuse of the power. सोचिए, unsatisfactory working of the local government institutions, unsatisfactory working of the local government institutions have unsatisfactorily working, unsatisfactorily working. सोच लीजिए एक क्वेश्चन पे आपके पास कितने सारे पॉइंट आ गए। सिंपल सा प्रश्न था, what is perhaps what has helped the cause of left wing extremism, why is it spread or why it has spread? These are the reasons that have allowed for the spread of left wing extremism. इसमें सब कुछ आप समराइज कर सकते हैं, everything has just got summarized, सब कुछ आप कर सकते हैं। नोट्स, ये नोट्स ही तो है रेशम जी, ये नोट्स ही तो बना रहे हैं हम लोग, ये नोट्स ही बना रहे हैं हम लोग।
ये dose of notes में नोट्स ही है, ये आपको बड़ा बड़ा टेक्स्ट हम पढ़ने नहीं दे रहे हैं। This is something that I am making, ठीक है। This has spread. Now I must give you one more thing. आइए और एक चीज देखिए, स्प्रेड होने में कुछ चीजें और मदद की हैं, वो क्या है? That is the filling of the vacuum of the vacuum by some extremists, the foreign aids, the foreign aids in the form of maybe weapons, in the form of money, ये सब भी प्रोवाइड किया गया है इसको स्प्रेड करने में। The borders are not as silent as they might feel to you. China, Myanmar and the route through Myanmar has always allowed disturbance, and they have tried to send people through these borders that are porous in nature, and they enter in the country and they have some hawala transactions being done, money and perhaps weapons are being exchanged. This is a big trouble that is happening, and this has also aided. अच्छा, अब एक बात देखिएगा, जब फिलिंग ऑफ द वैक्यूम हो ही चुका है तो जिसका मन बन चुका है, जिसका मन अब बन चुका है कि मुझे अब यही करना है, प्रॉब्लम इज यहां पे अब ये बिहेवियरल इशू बन चुका है। This is a behavioural issue now, this is an behavioural issue now. इसका मतलब समझिए, बिहेवियरल इशू का मतलब क्या है? बिहेवियरल इशू का, अब जो लोग ऑलरेडी इसमें जा चुके हैं उनके साथ दिक्कत क्या है, उनका बिहेवियरल इशू हो गया है। They want this to keep on doing this. The behavioral issue is that the people think that they are trying to help, extremists उनकी मदद करते हैं और वो उनको सपोर्ट करते हैं। ये बिहेवियरल इशू वहां इसलिए बन चुका है कि लोगों के मन में अब यही बैठ गया है कि यही सत्य है, जब तक इस सत्य को नहीं हटाएंगे तब तक चीजें चेंज नहीं होंगी। This has really, this is a troubled thing that is happening. ये सबसे बड़ा फैक्टर है। तो आज पढ़ने के लिखने के बाद भी कई बार देखने को मिलता है कि चूंकि माहौल अगर ऐसा बना हुआ है, it is having some sort of persuasion और maybe I would say influence on some minds, some minds, not everyone. ये इन्फ्लुएंस करता है कुछ यंग माइंड्स को, and you will find that this cause that we all start, ये चालू किए थे नक्सलबारी विलेज से, एक छोटे से कॉज से, आज इनका कॉज कंफ्यूज्ड है। I must tell you today the spread is not about any right. आज ये राइट्स की बात नहीं करते, राइट्स का मुद्दा अब जा चुका है।
Now they are in a confused state कि हमें क्या चाहिए, पावर हाँ चाहिए, पैसा हाँ चाहिए, जमीन चाहिए, पानी चाहिए, एग्रीकल्चर चाहिए, अभी कंफ्यूज है। So the people over there, the farmers, the local people, अब परेशानी क्या है कि आज तक इन्होंने इनसे इंफ्लुएंस थे, अब इनको लगने लगा कि ये लोग खुद जब कंफ्यूज है, इनको पता नहीं क्या होगा, इसीलिए आजकल लेफ्ट एक्सट्रीमिज्म को इतना सपोर्ट नहीं कर रहे ये लोग। There is a confused motto now. The spread is now restricted because of confused motto or the confused ambition. पहले था कि हाँ हमें जमीन की बात करनी है, हमें अपने हक की बात करनी है, अब तो खुद कंफ्यूज है किसकी बात करनी है, पॉलिटिक्स की बात करनी है, हाँ हमें पॉलिटिक्स में आना है। This, this is perhaps what is happening now. ठीक है, हाँ, we will, will come to that point. अभी एक बार देख लेते हैं, सेकंड एआरसी ने बहुत अच्छा रिकमेंडेशन दिया है, आइए सब लोग उसको देख लेते हैं। The second ARC has given, okay, solution देख लीजिए सब लोग गौर से एक बार। पहला लिखा है a long term 10 years and short term 5 years program of action, program of action based on a 14 point strategy may be formulated by the government. तो एक 14 पॉइंट स्ट्रैटेजी बनाई गई थी टू टॉक अबाउट कि क्या करना है, कैसे करना है, स्टेट की क्या जिम्मेदारी है, अगर कोई समर्पण करना चाहे तो कैसे करना है, ये सब इसमें 14 पॉइंट स्ट्रैटेजी में था। अभी थोड़ा सा हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहले एक लॉन्ग टर्म गोल बनाइए, एक शॉर्ट टर्म गोल बनाइए। अब आपको इसके माध्यम से हम एक हिंट देना चाहते हैं, जब भी वे फॉरवर्ड लिखिए, जब भी सोल्यूशन लिखिए, थोड़ा डिप्लोमेटिकली लिखिए, जैसे कि यहां हो रहा है। एक लॉन्ग टर्म प्लान और एक short term plan. Long term vision define करेगा, शॉर्ट टर्म तुरंत चीजों को जो महत्वपूर्ण अटेंशन चाहिए वो दिलवाएगा। लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म लिखना सीख लीजिए और लिखना चालू कर दीजिए मेंस आंसर्स में। Any way forward can have, मान लीजिए इकोनॉमी के लिए लिखना है तो एक लॉन्ग टर्म गोल, एक शॉर्ट टर्म गोल। बॉर्डर के लिए लिखना है तो एक लॉन्ग टर्म, एक शॉर्ट टर्म। सोसाइटी के लिए लिखना है तो एक लॉन्ग टर्म, एक शॉर्ट टर्म लिखना चालू कर दीजिए, so that examiner when he reads he gets, हाँ पढ़ा लिखा है। Okay, moving ahead. Within the spirit of the 14-point strategy, negotiations with the extremist outfits should be an important mode of conflict resolution. देखिएगा, negotiations with the extremists should be one of, should be an important mode of conflict resolution. ये सेकेंड एआरसी बोल रहा है, दिस इज सेकेंड एआरसी, मतलब निगोशिएशन। आइए थोड़ा सा एक बार लिख लेते हैं ताकि आपके लिए आसान पड़ेगा। पहला पॉइंट जो आपने देखा है वो है आपका a long term goal aided by a short term goal.
दूसरा आपने देखा है negotiations. Negotiations must be a part of whatever dialogue is happening. तीसरा देखते हैं, there is a strong case for back to the basics in the matter of administrative monitoring and supervision. The system of periodic official inspections and review of organizational performance needs to be revitalized. समझिए गौर से, वैक्यूम बना कुछ एरिया में क्योंकि गवर्नमेंट ऑफिशियल्स वर्क नहीं कर रहे थे, उन पे मॉनिटरिंग नहीं हो रही थी, इंस्पेक्शन वो कर नहीं रहे थे। The problem is such things will develop into and sprout like an conflict only. Solution क्या दिया? Back to the basics. Back to the basics means in the matter of administrative monitoring and supervision, back to the basic जाइए आप। That you can write down here, the back to the basics. Back to the basics. आइए, there is need to enhance the capacity of the security forces to act effectively and firmly. लगभग ये तो आप और हम भी लिखते, इसमें सेकंड एआरसी का जरूरत नहीं है, हम और आप सब लिख सकते थे। This is enhancing the capacity of the security forces is very important. ये बिल्कुल हम लोग को लिखना चाहिए और ये हम लोग लिखेंगे भी। Enhancing the capacity of security forces, और इस पे तो हमने काफी वर्क भी किया है, कैपेसिटी ऑफ सिक्योरिटी फोर्सेस। अगला देखिएगा, बहुत बढ़िया है, formation of trained special task forces on the pattern of the Greyhounds in Andhra Pradesh. Formation of trained special task forces on the pattern of the Greyhounds in Andhra Pradesh, बहुत अच्छा एग्जांपल है। ट्रेंड फोर्सेस हमें चाहिए special, we need special trained forces. क्या आप में से कोई भी बता सकता है ऐसा क्यों चाहिए? क्या आप में से कोई भी बता सकता है कि ऐसा क्यों चाहिए? हमें स्पेशली ट्रेंड फोर्सेस क्यों चाहिए? आप में से कोई बता सकता है? Anyone? Why why is it required? Why do we need a special perhaps trained forces? Normals में क्या दिक्कत है? हाँ, the terrain, the topography, seeing the topography and seeing the dense forests, we must have a special trained, special trained forces as similar to the greyhounds that are there in Andhra Pradesh. काफी सक्सेसफुल रहा है, काफी सक्सेसफुल रहा है ग्रेहाउंड्स का पूरा ऑपरेशन। तो स्पेशल ट्रेन फोर्सेस स्पेसिफिक चाहिए क्योंकि टोपोग्राफी और डेंस फॉरेस्ट है वहां पे। और देखते हैं, आइए, Okay, establishing and strengthening local level police stations adequately staffed by local recruits. आइए, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको लोकल रिक्रूट्स चाहिए for them to become guide. अगर लोकल रिक्रूट नहीं होगा तो कोई भी पुलिस ऑफिसर अगर बाहर से पोस्टेड होके आया है वो समझ ही नहीं पाएगा क्या होगा। You must have some local recruits to guide the police, to guide the police officers और to guide the police. Local recruit is must, ठीक है। And minimise damages in the geographical, बिल्कुल सही बात है नचिकेता जी, बिल्कुल सही बात है। Okay, for effective implementation of the Scheduled Tribes and the other Traditional Forest Dwellers Act, multidisciplinary oversight committees may be constituted to ensure that the implementation of this ameliorative legislation does not adversely affect the local ecosystem. मतलब सिंपल सी बात आ रही है, एक पेज ऐड करते हैं, आपको पता होना चाहिए Scheduled Tribes and Other Forest Dwellers Act, इसको जल्दी से हमें इफेक्टिव करना पड़ेगा, इफेक्टिवली इंप्लीमेंट करना पड़ेगा, जिसके कारण वहां के लोगों में एक फेथ आए, एक कॉन्फिडेंस आए, क्योंकि इस एक्ट के तहत जो बात की गई है उसमें साफ-साफ तौर से हम लोग राइट्स की बात कर रहे हैं, rights of individual community, individual और कम्युनिकल, कम्युनिटी राइट्स, हम कम्युनिटी एंड इंडिविजुअल राइट्स देने की बात करते हैं ताकि वो लोग अपने फॉरेस्ट जो पट्टा है, लैंड है, उन्हें मिल सके, वो वहां रह सके, वहां के प्रोडक्ट्स यूज कर सके। इससे उनके मन में कॉन्फिडेंस आएगा हम लोग के प्रति, ऑफिशियल गवर्नमेंट के प्रति। I think this is a very valid, uh, recommendation by second ARC कि आप जल्दी से forest, traditional forest dwellers act जो कि आया था आपका 2006 में, उसको तुरंत त्वरित तरह से आप उसको लागू करिए so that it could help them. ठीक है, ठीक है, ओके। आइए और देखते क्या लिखा है। Ninth, to, sorry, eight, to monitor the implementation of constitutional and statutory safeguards, development schemes and land reforms initiatives for containing discontent among the sections. मतलब कोई भी ऐसा कॉन्स्टिट्यूशनल सेफगार्ड है जो वहां के लोगों के लिए है, जैसे आप शेड्यूल ट्राइब के लिए पढ़ते हैं, तो वहां पे लोगों को एक जो भी राइट्स प्रोवाइड की गई है संविधान द्वारा, उसको बचाने के लिए, वहां पे एक अच्छे से उसका निर्वहन करने के लिए you must have a monitoring thing. तो monitoring the rights given to them, monitoring eight आप लिख सकते हैं, monitoring the delivery of rights और monitoring the rights that must reach, that must reach them, that must reach them. भले इसमें स्पेशल डेवलपमेंट की बात होगी, पर that must reach them. आइए, Okay, performance of the states in amending their Panchayati Raj Acts and other regulation to bring them in line with the provisions of the Panchayats PESA Act may be monitored and incentivized by the Ministry of Panchayati Raj. बहुत बढ़िया पॉइंट दिया। लोकल गवर्नमेंट वहां पे ठप है, ठप है इन द सेंस कि वैक्यूम बना हुआ था, लोगों तक चीजें पहुंच नहीं रही थी, सुविधाएं पहुंच नहीं रही थी। इस बीच में उनको कोई मसीहा दिखने लगा, उन्होंने अपना ट्रस्ट वहां डाल लिया। पर अगर पंचायती राज मिनिस्ट्री ऐसा करे कि इंसेंटिवाइज कर दे कुछ पंचायत को, वहां के लोगों को एड दे, फंड दे, चीजों को बताए कि आपका पॉलिटिकल डेवलपमेंट भी हो सकता है, तो ये लोकल लेवल पे बहुत अच्छा डेवलपमेंट हो सकता है। A very valid point given by second ARC is that you must strengthen, you must strengthen and incentivize. जो हम लिख रहे हैं बस आप वही लिखिएगा, कहानी मत लिखिएगा। Strengthen and incentivize panchayat, and this can be done by your Ministry of Rural Development और Ministry of Panchayati Raj, जो भी इसको करना चाहे। आइए आगे देखते हैं। The nexus between illegal mining contractors and transporters and the extremist. सबसे इंपॉर्टेंट बात, आखिर पैसा आ कहां से रहा है? There is a nexus. ये नेक्सस किसके किसके बीच में है? पॉलिटिशियंस, कॉन्ट्रैक्टर्स एंड एक्सट्रीमिस्ट्स। इस नेक्सस को खत्म करना पड़ेगा। अगर ये नेक्सस खत्म नहीं होगा तो वहां लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म खत्म नहीं होगा। You must end this nexus that is present between your maybe the people who are in power, the contractors, the mining contractors. अब माइनिंग क्यों? लगभग लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म वाला एरिया को देखिए, ये सब एरिया पैराडॉक्सिकल एरिया है। इस एरिया में खूब फॉरेस्ट भी है, इस एरिया में रिसोर्सेज भी हैं। तो लगभग रिसोर्सेस को माइन करने के लिए जब चीजें निकलती हैं, कॉन्ट्रैक्ट दिया जाता है, वहां पे पॉलिटिशियंस अपना काम कर जाते हैं और फिर नीचे तक चीजों को पहुंचाया नहीं जाता है। एक्सट्रीमिस्ट वहां पे हो सकता है किसी आड़ में छुपे हुए चीजों को कर रहे होंगे। ये नेक्सस को तोड़ना पड़ेगा। Once this nexus is broken, they can perhaps have fresh air blown into them. ठीक है, आइए। For implementing large infrastructure projects, particularly road networks, agencies like BRO in place of contractors may be considered. बहुत बढ़िया बात। इन्होंने बोला कि आप जो रोड बनवाएं, इंफ्रास्ट्रक्चर बनवाएं, do not trust with the private players right now because they are only into their money making thing. You try to find out some your, some of your organizations, for example, the Border Road Organization.
This can be called in to set up the roads. अब रोड्स बनाने का काम इनको दे दीजिए, आप उनको क्यों दे रहे हैं? You can talk about this also, very valid point. तो लगभग आप देखेंगे तो बहुत अच्छे से रिकमेंडेशन दिया है इन्होंने, बहुत अच्छे से ही काम दिया है, and this you can use in your answers also. आइए थोड़ा सा और आगे चलते हैं, और थोड़ा सा मुश्किल होगा पर आप ध्यान रखिएगा धीरे धीरे। ये खत्म हो गया हमारा लगभग लेफ्ट विंग वाला पार्ट, इसके तुरंत अगले वाले पे चलते हैं। हाँ, short term measure, border road organisation, एक और रिकमेंडेशन है, आइए देखते हैं उसके बारे में। आइए, land agrarian conflict including farmer suicide, इसके ऊपर भी कुछ लिखा हुआ है। सेकेंड एआरसी बहुत ही ब्रॉड है, बहुत ही अच्छी चीजों को दे रहा है। लैंड के ऊपर, एग्रीकल्चर के ऊपर और फार्मर सुसाइड जो होते हैं उसके ऊपर भी कुछ कहना है। ये सेकेंड एआरसी का कथन नहीं है, ये अभी हम लेटेस्ट आपको पीआईबी से निकाल के दिखा रहे हैं। As per the latest development that is there, average size of operational holdings, मतलब जो होल्डिंग जिसपे एक हाउस होल्ड अपना काम करता होगा, एग्रीकल्चर खेती बाड़ी करता होगा, वो ऑपरेशनल होल्डिंग है, has decreased from 2.2 hectares to around 1.08 hectares. जब जमीनों पे एग्रीकल्चर किया जाता है तो जितनी बड़ी जमीन होगी आपके पास उतना बेहतर आप उस पे उगा सकते हैं, ट्रैक्टर यूज कर सकते हैं और प्रोडक्टिविटी अच्छी हो सकती है। जब जमीनों का फ्रैगमेंटेशन हो जाता है तो नंबर ऑफ होल्डिंग्स बढ़ जाती है, एरिया ऑफ होल्डिंग्स कम हो जाती है। जब एरिया ऑफ होल्डिंग कम हो जाती है तो प्रोडक्टिविटी कम हो जाएगी, क्योंकि आप बॉर्डर का एरिया भी छोड़ेंगे, जो भी आप वहां पे फेंसिंग करते हैं, आप मेकेनाइज्ड फार्मिंग नहीं कर पाते हैं, and you have less alternatives to be grown. आपके पास इतनी बड़ी लैंड नहीं कि आप 10 चीज उगाएं। आपका replenishment of the nutrients is also less, और अगर डिजास्टर या कुछ ड्रॉट ऐसा आ गया तो लगभग चीजें तबाही हो जाएगी। This is again a concern that is existing. और जितना शॉर्ट टर्म लैंड होल्डिंग होती जा रही है या शॉर्ट साइज की होती जा रही है, उतना ही हमारे लिए परेशानी है। डबलिंग द फार्मर्स इनकम की जहां हम बात करते हैं, वहां उसके ऑपोजिट अगर हम देख रहे हैं तो हमारी लैंड होल्डिंग की साइज घटती जा रही है। तो doubling of farmers income is the distant dream. ये मेंस में आप यूज कर सकते हैं। Is your doubling of farmers income in reality? I don't think so. एक तरह जहां आपका लैंड होल्डिंग का साइज घट रहा है, वहां पे आप बोलें कि doubling of the farmers income हो, बड़ा मुश्किल है, बहुत पेचीदा है। आइए, क्या बोलता है सेकंड एआरडी? सेकंड एआरसी बोलता है कि कुछ काम किया जाए, ये बहुत इंपॉर्टेंट, इसको लिख लीजिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट है। एग्रीकल्चर के ऊपर भी बहुत कुछ बोलता है। फॉर एग्जाम्पल बोलता है expanding the agricultural base by giving more support to small and marginal farmers primarily through the self help groups, primary through the self help groups and cooperatives. लगभग अब आप देखेंगे कि इस सरकार ने इसी रिकमेंडेशन, इस सरकार ने नहीं, पिछले सरकार ने भी इसी रिकमेंडेशन को फॉलो करते हुए they have given more support to small and marginal farmers. Small and marginal farmers हमेशा ही रिसीविंग एंड पे रहते हैं क्योंकि इनके पास जमीन भी कम है, ये बहुत ज्यादा वल्नरेबल भी हैं। लार्ज फार्मर्स जो है या लार्ज लैंड ओनर जो है, उनके पास डाइवर्सिफिकेशन का स्कोप है, इनके पास डाइवर्सिफिकेशन का स्कोप नहीं होता है, इसीलिए बहुत वल्नरेबल ये हो सकते हैं। ट्रांसफरिंग बहुत इंपॉर्टेंट ये वर्ड है, I am telling you this is very important. Transferring informal debt to formal institutions. लगभग हमारे गांव में या लगभग रूरल एरियाज में आप देखेंगे तो फॉर्मल क्रेडिट सिस्टम अभी भी एग्जिस्ट नहीं हुआ है। Since the formal credit system is not existing, there are informal money lenders who give lot of money at lot of interest rate and they charge great interest that takes a debt trap for the farmer. वो डेट ट्रैप में फंस जाता है, अगर फसल खराब हुई तो बेचारा पैसा नहीं दे पाता। तो सेकेंड एआरसी कहता है कि आप ये जितना इनफॉर्मल डेट है सबको फॉर्मल इंस्टीट्यूशन में ट्रांसफर कर दो, बैंक मनी लेंडर को पैसा दे दे, बैंक को पैसा देगा फार्मर, और लगभग चीजें अब अच्छी हो सकती हैं। ये रिकमेंडेशन बहुत ही बेहतरीन है, इसको याद रखिएगा। Rejuvenation of natural resource base particularly in rainfed areas. लगभग आज की भी आप बात देखेंगे तो हम लोग फैलो लैंड को छोड़ देते हैं ताकि वो अपना नेचुरल तरीके से गेन कर सके। Rejuvenation of natural resource base particularly in rainfed areas, जिस एरिया में बिल्कुल आप सिर्फ पानी पे डिपेंडेंट हैं, वो भी मानसून के, रेन के, वहां पे आपको नेचुरल रिसोर्स बेस को डेवलप करना पड़ेगा। वही डेट ट्रैप, अच्छा वही डेट ट्रैप, ठीक है ठीक है, हाँ, बॉन्ड चैलेंज भी आप यहां पे लिख सकते हैं, very good. More effective risk coverage to protect the farmers from risk like price. अब आप देखिए मोर इफेक्टिव रिस्क कवरेज, हमने लगभग इंश्योरेंस स्कीम इसीलिए तो लेके आई। हमारा इंश्योरेंस स्कीम को आप चेक करिए, एग्रीकल्चरल जो क्रॉप, क्रॉप इंश्योरेंस स्कीम है वो लगभग अब बहुत अच्छी तरीके से टारगेट करती है और बहुत अच्छी तरीके से अब पेनिट्रेशन उसका हो रहा है। ये सेकंड एआरसी का ही रिकमेंडेशन था कि आप उसको रिस्क कवरेज बहुत अच्छे से दो।
और उसको आप बचाओ डिमांड फ्लक्चुएशन से, vagaries of the weather and the natural calamities से। पर बहुत हद तक यह भी सक्सेसफुल इसलिए नहीं हो पाता है क्योंकि किसान भी अपना योगदान जो देना होता है वो कई बार नहीं दे पाता है। कई बार असेसमेंट में बहुत समय लग जाता है तो किसान को पैसा नहीं मिल पाता है। कई बार लॉस बहुत सारे कारणों से हो जाता है जो कि मेंशन नहीं होता है और असेसिंग ऑफिसर उसको समझ नहीं पाता है। तो this is again a problem. Okay, increased public investment not only in agriculture but for diversification of the non-farm sector within the rural areas. मतलब पब्लिक इन्वेस्टमेंट जो हो रहा है उसको एग्रीकल्चर में बस मत करिए, पर उसको डाइवर्सिफाई कर दीजिए नॉन फार्म एरिया से भी, तो उसके पास मौजूद रहेगा ना सिर्फ फसल को उगाना बट फार्म सेक्टर के और भी चीजें जैसे पोल्ट्री है, फिशिंग है, वो भी उसके पास अवेलेबल होगा। सुसाइड तो बचेगा, डेट ट्रैप से तो वो बचेगा। ठीक है, बिल्कुल। पीएम फसल बीमा योजना है, अब एक्सचेकर बर्डन के द्वारा भी दे दिया गया है। अब उसमें यही है कि आप कहां पे कौन सा वेवर दे रहे हैं, कैसे असेसमेंट हो रहा है, किस पे कितना बर्डन आ रहा है, इसीलिए इसको राज्य फॉलो नहीं करती है। रिसीविंग एंड पे तो फार्मर ही है बेचारा, बिल्कुल सही बात है। Okay, poverty alleviation programs to more specifically cater to the needs of poorer farmers, with farmers organizations being involved in the design of such programs. मतलब सीधी सी बात है कि आप पॉवर्टी एलिविएशन प्रोग्राम पे ध्यान दीजिए और टारगेटेड लोगों पे ज्यादा ध्यान दीजिए। हमारे यहां सबसे बड़ी दिक्कत तो टारगेटेड लोगों को ढूंढना होती है। इतने ज्यादा आबादी में और डाइवर्सिफाइड लोग में हम टारगेटेड लोगों तक पहुंच ही नहीं पाते हैं। इन रिकमेंडेशंस को याद रखिएगा, ये आपके बहुत काम आने वाले हैं and you will be using them often. आइए, the following steps may be taken to alleviate the distress in the agrarian sector. मतलब provide renewed impetus to land reform measures. Land reform measures में क्या-क्या था फिर से सोचिए। आपके पास सीलिंग लॉज लगाए गए थे, टीनेंसी लॉज लगाए गए थे, आपको the land to the tiller must go, ये सारे लॉज आए थे। मिडल मैन को हटाने की बात थी। इन सबको वापस से रिन्यू करना होगा, तभी हमारा डबल फार्मर्स इनकम सक्सेसफुल हो पाएगा। Second, in order to provide adequate and timely facilities to farmers, there is need to augment the banking system in the rural areas and make them more responsive to the farmers' needs. Augmenting का मतलब है अब नाबार्ड का, नाबार्ड बहुत अच्छे से काम कर रहा है, अब इसमें लगभग प्राइवेट बैंक्स भी, आपके कुछ और बैंक्स भी इसमें सहयोग कर सकते हैं। इनके वैल्यू को ऑगमेंट करिए, ऑगमेंट करना पड़ेगा।
सेल्फ सफिशिएंट विलेजेस भी लगता है कि सस्टेनेबल सोल्यूशन है अल्टीमेट। बिल्कुल देखिए सही बात है, अगर आप विश्वास माने तो रूरल और विलेज में ही गांधी जी भी कह गए थे और ये बात मानना पड़ेगा, village is where the solution of everything is lying today. Redesign poverty alleviation programs to make them more relevant to the needs of small and marginal farmers. Target, जब तक टारगेट नहीं होगा अच्छे से नहीं कर पाएंगे, हर चीज वही रिकमेंड कर रही है। Introduce measures to encourage formation of self help groups, ये बहुत अच्छे से हो रहा है, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स बहुत अच्छे से आज बन रहे हैं और भी एनजीओ सामने आ रहे हैं, ये अच्छा रिकमेंडेशन दिया और फॉलो भी हो रहा है। Diversify risk coverage measure such as weather insurance schemes, ये भी हमने लागू की थी। तो लगभग आप देखेंगे इसके रिकमेंडेशन माने भी जाते हैं, आप इसको यूज भी कर सकते हैं। जैसा आप एक तो बोल सकते हैं लैंड रिफॉर्म्स मेजर्स को फिर से चालू करिए, ठीक है। वाटर वाला हम लोग कल करते हैं, let's do this water वाला टुमारो। दो तीन चीजें और हैं इसमें, हम लोग वो कल कर लेंगे, हालांकि ज्यादा तो बहुत इसमें नहीं होगा, पर I do this tomorrow, don't worry. Surat model of farming by integrating 70, हाँ बिल्कुल यू कैन डू दिस, बिल्कुल। आ, एक बहुत अच्छा पॉइंट भी हम आपको इसमें देना चाहेंगे, इसको लिख लीजिएगा आप कहीं पे, याद दिला दिया इन्होंने। आप क्या कर सकते हैं एक रिकमेंडेशन में, दैट इज इंटीग्रेटेड पंचायत्स, मतलब लगभग एक पंचायत यहां, एक पंचायत यहां, एक पंचायत यहां, एक पंचायत यहां, ये लोग अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हैं और एक्सपीरियंस शेयर करके एक फिनालिटी कोई चीज बना सकते हैं जिसको they can use. This can be a good model. दूसरा एक बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, एक इनका रिकमेंडेशन था सेकेंड एआरसी का ही, हाँ, that was, that was human, that was human resource usage. इसमें इन्होंने क्या कहा था कि आप उस गांव के किसी, हो सकता है वहां पे कोई गांव में कोई आर्मी मैन हो, हो सकता है उस गांव में कोई साइंटिस्ट भी हो, हो सकता है उस गांव में कोई इंजीनियर भी हो, हो सकता है उस गांव में कोई डॉक्टर भी हो, हो सकता है उस गांव में कोई एजुकेटर भी हो। तो आप इन सब का एक कमिटी बनाइए, इन सबको साथ लीजिए और इनके रिकमेंडेशंस को अप्लाई करने की कोशिश करिए। So they wanted to make perhaps human resource center that must have the brains of the villages, the brains of the rural areas that can be used. So using the village brains, using the brains of the village. ये बहुत अच्छा सेकेंड एआरसी ने एक बोला था रिकमेंडेशन, याद आ गया, इसको लिख लीजिएगा, using the brains of the village, ठीक है।
समझ गए आप लोग? तो सेकेंड एआरसी की कुछ और इंपॉर्टेंट बातें आएंगी, लगभग लॉ कमीशन भी है और अभी हमारे पास एक दो चीजें और आएंगी I think, and then we are done with this. चलिए, so that would be all from my side. Thank you so much for joining me and, uh, let's meet tomorrow. कुछ बातें आपको हम बता दें, प्रयास 2022 हो रहा है, मतलब आपको मेंस का अगर टेस्ट देना है तो आप जाके वहां पे दे सकते हैं मेंस का test, and this is happening at Delhi, Jaipur and Lucknow. आप रजिस्टर कर सकते हैं इसके लिए और जाके बढ़िया से दे दीजिए टेस्ट को, एकदम मेन सिमुलेशन टाइप ही होगा, आप दे सकते हैं। Okay, uh, then we have this. Okay, so most probable series होती रहती है, Special Classes भी होती रहती हैं कुछ, आप उसको भी देख सकते हैं, उसका भी लाभ ले सकते हैं। आई मस्ट टेल, दो तरह के Subscription होते हैं, प्लस और आइकॉनिक। आइकॉनिक में आपको हम तो मिलेंगे ही, एक मेंटर सपोर्ट और अच्छे से मिलता है। प्लस में I will be there with you, आप दोनों में से कोई भी ले सकते हैं। अभी प्राइस हाइक होने से पहले CMC is my code that you can use. Combo में आपका मिलता है जीएस प्लस ऑप्शनल दोनों, आप इसका भी लाभ ले सकते हैं। CMC is my code. सिर्फ ऑप्शनल लेना है तो उसके लिए भी आप देख सकते हैं, you can use my code of CMC। आपका लेजेंड्स विजडम सीरीज भी अभी चल रही है, इसका भी जरूर लाभ लिया करिए। देखिए बहुत सारा चीज हम लोग करते रहते हैं आपके लाभ के लिए। जहां आपको समय लगे कि मैं अभी खाली हूं, कुछ देखना है, तो आप देख के इसको एंजॉय कर सकते हैं। ऑप्शनल कार्निवल भी चल रहा है, लगभग सारे ऑप्शनल हमारे पास लॉन्च है, आप उसको भी आनंद ले सकते हैं। एंड नोट्स 2.0 अभी जो भी सब्सक्राइब करेगा उसको नोट्स 2.0 मिलेंगे, जो कि बहुत अच्छे से कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज किया गया सारी चीजों का, वो आप तक पहुंच जाएगा। And that will be all from my side. Thank you so much, take care, जय हिंद। निरंतरता ही सफलता की कुंजी है, जो निरंतर है वही सफल है, और आप लोग निरंतर तो हैं ही। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। Thank you so much, take care, जय हिंद। अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहिएगा। Bye, take care, take care.